तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। और आज मैं आप लोगों के साथ इस तरीके से, इसीलिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि आज आगे मैं आपको दिखाऊंगी कि क्या हो गया है मेरे साथ और मैं किस सोच में बैठी हूँ कि अब क्या होगा। और ये देखिए, ये हुआ है मेरे साथ। तो मेरी कढ़ाई जो है वो जल चुकी है। मैंने इसमें सूखी सब्ज़ी बनाई थी तो सब्ज़ी निकाल ली और गैस बंद करना भूल गई। स्लो थी गैस, फिर भी काफ़ी देर तक कढ़ाई चढ़ी रही तो उसकी ये हालत हो गई। और अब मैं सोच रही हूँ कि अब मैं क्या करूँ, मेरे लिए कितना सारा काम बढ़ गया है, इसको बहुत रगड़ना पड़ेगा, बहुत घिसना पड़ेगा। फिर मुझे याद आता है कि मैं क्यों चिंता करती हूँ, चिंता करें हमारे दुश्मन, और हमारे पास है एक जादुई नुस्खा जिससे हम कर लेंगे अपनी कढ़ाई को क्लीन, और वो भी आ, मिनटों में, दो मिनट से तीसरा मिनट नहीं लगेगा हमें। तो ये मैंने लिया है पीताम्बरी, जो हम पीतल के बर्तन वगैरह साफ़ करने के लिए यूज़ करते हैं, मार्केट में इजीली मिल जाती है। और तो बस पीताम्बरी ले लेंगे हम और इसमें छिड़क देंगे और इसके बाद हम स्टील के जूने से अच्छे से रगड़ देंगे। बस इतना ही करना है हमें और कुछ भी नहीं करना है। और आप देखेंगे अभी दो मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा और हो जाएगा हमारा कढ़ाई जो है बिल्कुल से क्लीन। तो ये है हमारे पास जादुई नुस्खा। तो इसको हम आप अभी आप देखिएगा, कढ़ाई देखिएगा कि वो कैसे क्लीन होती है। और अभी तक मुझे ये पता था कि ये शायद पीतल या तांबा और इन्हीं बर्तनों पे काम करता है, लेकिन यार ये तो लोहे के बर्तनों पे भी काम करती है। ये आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और दिखा रही हूँ। तो लोहे के बर्तनों पे बहुत अच्छे से काम करती है, मतलब जैसे ये पीतल के बर्तनों पे काम करती है ना, वैसे ही लोहे के बर्तनों पे भी करती है। और ये देखिए, मैं आगे पीछे दोनों साइड लगा दूंगी और रगड़ दूंगी उसको, बस इससे ज़्यादा हमें कुछ नहीं करना है। और आप देखेंगे कि हमारी कढ़ाई बिल्कुल क्लीन हो गई है। तो ये हवा बनाने की ज़रूरत नहीं है कि हमारी कढ़ाई जल गई, हाय अब हम क्या करें, और बड़ा टेंशन ले लेते हैं कुछ लोग कि बहुत मेहनत होगी, बहुत घिसना पड़ेगा। तो कुछ भी नहीं करना है, आप बस पीताम्बरी रखिए अपने पास, थोड़ी सी लगती है और थोड़ी देर में साफ़ हो जाते हैं। और ज़रूरी नहीं है, हमारे रोज़ तो चलते नहीं हैं इतने, और नॉर्मली जल जाती है। अब जैसे कुछ बनाएंगे तो नॉर्मली काली हो जाएगी तो वो तो नॉर्मल धुल जाती है, लेकिन जब इस तरीके से जल जाए तो ज़रूर दिक्कत होती है। तो अगर आप पीताम्बरी लेके रखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी, सीधा सीधा हमें दो मिनट लगेंगे और साफ़ हो जाएगी। तो बस, और जिसको रोज़ करना हो तो वो रोज़ भी कर सकता है। इतनी सी पीताम्बरी लगनी है, अभी तो मैंने खुद ज़्यादा डाल दी थी क्योंकि ये बहुत बुरी तरीके से जली थी, और जब ये कम जली हो तो आप थोड़ा सा डाल दें पीताम्बरी, और बिल्कुल क्लीन हो जाती है। इसमें साबुन निरमा लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसके बाद हम बस ये देखिए पानी डालेंगे, और मेरा नल जो है थोड़ा सा लीक है तो ये ऐसे टपकता रहता है, तो बहुत जल्द मैं इसका जो टैप है वो चेंज करवाने वाली हूँ। और ये देखिए हमारी कढ़ाई देख लीजिए आप, अभी मैंने आपको जली हुई दिखाई, तो ये थोड़ा सा अभी ब्लैक रह गया है, तो अभी इसको दोबारा से रगड़ देंगे हम और बस हो जाएगी हमारी कढ़ाई क्लीन। तो अभी हमें थोड़ा सा रगड़ना पड़ेगा।
और मेहनत बिल्कुल नहीं लगेगी, बस उस जगह पे थोड़ा सा हमें घिसना है। और वो जो जूना आपने स्टील का लिया है, स्टील का जूना ले लें बस। और अगर आप सॉफ्ट जो, जो जूना होगा लेंगे तो उससे थोड़ा सा काम नहीं करेगा, स्टील वाला काम करेगा। तो ये देखिए आप, हमारी कढ़ाई बिल्कुल से क्लीन हो गई है और अब हमें कोई टेंशन नहीं लेनी है। ये देखिए मैंने एक वो रखा हुआ है, जैसे कि आप दीपावली में जो दिए बचते हैं हमारे, तो उसमें हम मैं साबुन भर के रख लेती हूँ। और चार पांच वैरायटी मैंने वीडियो हैं इसमें, काफ़ी दिया ये रीयूज़ वाले वीडियो है, तो उसमें तो यही है वो, मैं इनको ऐसे इस्तेमाल कर लेती हूँ। कभी कभार जैसे बहुत ज़्यादा हार्ड कुछ जल जाता है तो एक दिए में मैं साबुन, जैसे हमारे नहाने वो कपड़ों धोने वाले साबुन होते हैं और या विम है या कुछ भी है, तो ये जो टुकड़े टुकड़े में बच जाता है ना, तो हम इसको आ, मैंने दिए में भर के और इस तरीके से बना के रखे हुए हैं। तो दिए भी इसमें मैं निरमा वाला भी रखे हुए हूँ। काफ़ी वैरायटियाँ हैं मेरे पास इस टाइप के क्लीनिंग से रिलेटिव बहुत सी चीज़ें मेरे पास हैं और मैं डीआईवाई भी करती हूँ, मतलब ये सब बना के रखती हूँ। तो इस तरीके से देखिए आप क्लीन हो गई है ना कढ़ाई। और मैंने इसमें एक भी कट नहीं किया है वीडियो में। आप अगर थोड़ा सा भी टेक्निकली जानते होंगे तो आप समझ जाएंगे कि मैंने इसमें बिल्कुल से कट नहीं किया है, कहीं कुछ भी नहीं किया है। जो भी दिखाया है मैंने रियलिटी दिखाई है। यहाँ से मैंने यहाँ जब मैंने शुरू की थी ना कढ़ाई धुलना तो अब से और मैं बिल्कुल लास्ट तक एक ही वीडियो होगा, कहीं कोई कट नहीं होगा, कहीं कोई एडिटिंग नहीं होगी, सब ओरिजिनल है। और आप देख सकते हैं कढ़ाई हमारी बिल्कुल क्लीन हो चुकी है और बगल में शादी है इसलिए <laughs> आतिशबाजी हो रही है, तो उस पर थोड़ा सा इग्नोर करिएगा। और इस टाइम पे शादियों का सीज़न चल रहा है, तो बस ये देखिए बारात उठने वाली है उनकी शायद, तो इसलिए आतिशबाजी हो रही है। और अब आप देखेंगे कि मैंने इसको पोंछ भी दिया है। तो लोहे की कढ़ाई को हमेशा सूखे कपड़े से पोंछ दें, उसमें पानी ना रहे तो कभी जंग नहीं लगता है, नहीं तो इसमें जंग लग जाता है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको कॉटन कपड़े से पोंछ दिया है और हमारी कढ़ाई जो है बिल्कुल सूख चुकी है। और अब हम इसको रख देंगे तो इसमें जंग नहीं लगेगा, मतलब ऑयल लगाएं या ना लगाएं, अगर कढ़ाई को हमने सूखा कर दिया है ना तो फिर ये इसमें जंग नहीं लगता है। और ये देखिए आगे पीछे हमारी दोनों साइड से कढ़ाई जो है बिल्कुल क्लीन हो चुकी है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं कमेंट में, और जो नए आते हैं वो सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल।